आप सभी एब एक्जाम में आप सभी का स्वागत है मैं अवनीज चलिए स्टार्ट करते हैं आजी क्लास अब आपको पता है ससी जेई मेंस का पेपर का लास्ट वीक बचा हुआ है अगले वीक आपका एक्जाम है क्योंकि आपका पहले का जो प्री का एक्जाम है इसमें बहुत डिफ्रेंस हैं पहले आपके पास कंवेंशनल टॉपिक्स थे कवर कर सकते उनको पता था कि कहां से कोशन्स आ सकते हैं बट जब से अब्जेक्टिव हुआ है तो सब कुछ पढ़के जाना पड़ेगा तो बहु आपको बहुत अच्छे से समझानी है कि यदि मैं इस पर काम करता हूं तो हम यहां पर अच्छे से लास्ट विक को अच्छे से यूटिलाइज करके आपका नमबर ला सकते हैं आप अपनी महरत पर काम कर सकते हैं कि आपने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है सबसे पहले के बाद सब कॉंटेंट बनाया उसको टाइप कराया उसकी क्लास कराई और तीन सो घंटे का पूरा सिलेबस कंपलीट कराने का एक बहिने में कोई आसान काम नहीं होता है जितनी बड़ी बड़ी कंपनियास थी जो मेंस का बैच पढ़ारी थी उन्होंने बीच में छोड़के भाग गए या बहुत ही कम में अराम से खतम कर दिया कि दददस कुश्चन करवा के खतम कर दिया या बैच ही बंद कर दिया और फिर आप 2024 के पर लग गए हैं हम एकमात र सब्सक्रिप्शन सस्ता पड़ जाएगा उसने पर पास कर लिया मेंस के आपके आया तो मतलब वह अपनी सफलता के बहुत पास था लेकिन आपने उसको एक तमूरा दे दिया अगली बार आप कर दिया मतलब यह चाहते हो कि आप बच्चों नमबर ना आए तो वह चीज़े के अंदर जैसे आपका पैटर्ण चेंज होने का नोटिस आता है उसके तुरंत बाद हम लग जाते हैं अपनी कारेकरम में की जल जल दी आपको चीज़े कंप्लीट करानी है उसके कुछ फाइदा भी कुछ नुकसान भी है फाइदा यह है कि बहुत साफ अच्चों को डाउ पूरिज में ला सकते थे कि यहां-यहां से कोश्चन सा सकते थे आर्टी सी में से कोशन आ सकता था तो यह कुछ पैटर्ण से वह फिक्स पैटर्ण सब खतम हो चुके हैं अब आपको सब कुछ पढ़के जाना पड़ेगा तब कुछ आप पढ़ेंगे तबी चीज़ों को कम है ठीक है तो अब बात आती है कि सर अब लास्ट मोमेंट पर क्या करें या कैसे ना करें क्या करें यह सब चीज़े आपको आज की क्लास के अंदर बतानी है उससे पहले भाई जो बच्चे टेस्ट नहीं देने आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं क्योंकि अब आपको एक जनलाइज वे में पढ़ना पड़ेगा वह एक तरीका होता है पढ़ाई का उसमें आप अच्छे से करेंगे तो आप अच्छे कर पाएंगे तो वह चीज़े है आप अच्छे नमर भी लेकर आएंगे बस यह है कि हम यह सोचते रहे जाएं कि क्या कुछ और हम प आपको पढ़ना पड़ेगा उससे आपकी चीज़े के लिए होती है दूसरा पेपर हाड आएगा तो सबके लिए आएगा अपको मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है बिल्कुल जनलाइज वे में पढ़ाया है और हर एक टॉपिक को कवर किया है जहां से एक्जाम में कोशन बन सकते थे बस आपको उसकी प्रैक्टिस करनी है कुछ नया ट्राइ नहीं करना है तो लास्ट हफते में जो नहीं करना है वो आप ध्यान लखेंगे सबसे पहले कि नहीं करना क्या है नहीं करना है कि भाई जिन टॉपिक्स पे आपने अब तक हात नहीं लगाया है अब आप उस पे हात नहीं लगाएंगे कोई भी new topics को अब आप decide नहीं करेंगे नहीं चुएंगे दूसरा test में आपके marks कमा रहे हैं टेस्ट में आपके marks कमा रहे हैं decrease हो रहे हैं आप demotivate हो रहे हैं तो नहीं होना है तो यह बहुत जरूरी है यह नहीं करते हैं तो आपके पास फुल लेंट टेस्ट अब क्या है कि बच्चों को लगता है कि हमें आपको दस टेस्ट मिल रहे हैं पर मैं तो कोछी करूँआ कि आप पर फुल लेंट टैस्ट केंदर इसके अधार पुल टैस्ट और पांच आपके सभ्डेटव स्टेस्ट होते हैं और सबंचे साथ वाईं टैस्विस लाइट मैं इसमें अपके डवलाइण में हैं इस वेरी वेरी इंपोटेंट कि आप लास्ट टाइम में अपने पांच फुलन टेस्ट दे सकते हैं वह से वच्छा को डाउट है कि इसको आप पे दें इसको कहां पे दें आपको वेबसाइट पे देना है वेबसाइट पे आपको फील भी आएगी और वर्ट्वल काल्कुले आप इस पर पहुच जाओगे तो ठीक है वहां से वह आपकी लोगिन मांगेगा तो लोगिन कर लेना आप उसको जब इसको यहां पर बाइनाव का उप्शन आएगा तो आप इसको बाइकर सकते हैं यहां पर आपको ऐसे टेस्ट मिलेंगे पांच आपके पास मिक्स आपको detailed explanation साथ मिलेगी और virtual calculator भी मिलेगा तो लास्ट टाइम पर आप इसको कर सकते हैं आपको कहीं नहीं जाना आपको किसी website पर नहीं जाना सीधा our exam.org की website पर क्लिक करके ऊपर online test बहुत साथ बच्चे यहां से लोगिन कर रहे हैं यहां से लोगिन नहीं करना आपको आपक अपने test दे सकते हैं तो मैं चाहूंगा कि आप जो बच्चों ने अभी तक test नहीं दिये हैं पर चेस नहीं करें हैं या उनको लगता है कि हम नहीं करेंगे तो लास्ट मुमेंट पे आप अपने पांच फुलन टेस्ट भी दे सकते हैं कोसिस करूँगा कि मैं आपको इसकी PDF FB दूँ उसके लिए criteria है वह आपको मैं बता दूँगा लेकिन अभी के लिए आपको सिर्फ इसे इतना ही बात बताई गई है बात करते हैं कि सर कौन कौन से topics पे ज्यादा focus करें लास्ट मुमेंट पे कैसे focus करें क्या करें क्या ना करें वह आपको एक बार देख लेते हैं वही जैसे मैंने प्री का टेश्ट देखा आपका एससी जाई का तो उसमें आपके सब सब्जेक्ट्स हैं में लीज जो आपके पास topics है उनको मैंने ऐसे cover कर लिया है जैसे प्री में सबसे रग जो questions आये हैं वह इन वाले topics से ज्यादा आये हैं इन वाले topics से कम आये हैं इन आपका hydrology भी आ रहा है इन्वार्मेंटल इंजिंग से कोश्चन आ रहे हैं जो वो कोश्चन बना रहे हैं सोल प्लस RCC और BMC यदि पहले बात तो यह है कि आपको सब कुछ कवर करना था यदि आप नहीं कर पाएं तो इसके questions आपके last moment पे नहीं लगेंगे और आपका demotivation होना demotivation आपको आए गई आएगा इस चीज़ का इसलिए उनको चीज़ को number try करो जो आपका strong point है उस पर ज्यादा काम करें लास्ट में तो ज्यादा आपको अच्छे से result मिलेंगे ठीक है हमें बात कर लेता हूं कि कि सर्वेंग में से कौन कौन स्टोपिक से exam में questions बनते हैं इसका एक बाद detailed analysis कर देते हैं ठीक है कि सर्वेंग से कौन कौन स्टोपिक से question बन सकते हैं जो आते हैं वो compass के तो आएगा या आएगा compass से आ सकता है leveling से आ सकता है instrument से आ सकता है कि आपके जो permanent adjustment होते हैं वो क्या होते है टाकोमेटर से आ सकता है टाकोमेटरी ठीक है और आपके किस से आएगा plane table survey से question आ सकते हैं से बहुत कोशन बन रहे हैं आपसे plane table survey और कॉंटियों से बहुत कोशन बनना है यह टापिक्स आपको कवर करने पड़ेंगे तो आपके पास fundamental of serving इन वाले topics को आपको अच्छे से cover करना है यहां से आपके exam में questions बनते ही बनते हैं ठीक है कुछ topic मैं छोड़ दिया है लेकिन at least आपको इन topics पे ज्यादा coverage करना चाहिए as per the pattern जो आशकल चल रहा है आरा exam में ठीक है और estimation पे तो सब कुछ पढ़ना पड़ेगा सब कुछ पढ़ना पड़ेगा तो उसमें मैं कुछ ज़्यादा आपको बताने सकता बात करते हैं इरिगेशन हार लोजी की बात करेंगे कि इरिगेशन प्लस हाड लोजी है कि तो वहां से जो questions बनते हैं वो ड्यूटी एंड डेल्टा से बनता है प्र आपके केनाल डिजाइन से question बनेंगे पूरा पढ़ना है हो canal design पिर आपके वाद जो canal headworks है है केनाल drainage है drainage वाला part है इन सबसे आपके exam में questions बनते हैं आफ पूर्थ पार्ट river training से question बन सकता है तो यह आपके कोश्चन से जो एक्जाम में बनते हैं इन सब को आप अच्छे से करिए यदि आटलिस कुछ नहीं कर पाएं तो लास्ट मोंट में इन पर जादा फोकस करिए एक्जाम में कोश्चन आपके इस वाले टॉपिक सबसदा बन रहे हैं कनाल हैडवक्स डाइवर्ज सबसे पहले आप अपने हाइडरोग्राफ को करिए know Jag tea पर काम कर सकते हैं कि आपको फइन निकालना आता हो आपको डिफ्ट्स डिकालना आता हो आपको डिफ्रेंट टाइब की क्वेश्छ पता ओं कौन कौन सी क्वेशन स मष्ण कर्ते हैं आपको रिटर्न पीर पर ज़िकर पर होना चीव कि जो अ्करैंस है पर आकको आपको इसमफ चाहिए कि फ्लैट राउटिंग wordt प्रणको हो निचाहिए हैं यहाँ से आपके एक्स nhân बनता है एक म्सक्राउट ㅇकि au पर हम calculate कर रहे हैं कैसे lagging करते हैं ठीक है बहुत साथ छोड़े जो topics हैं time of concentration क्या होता है कैसे calculate करेंगे different type के जो formula होते हैं Dickens formula English formula उनका formula क्या होता है उनमें SG power क्या होती है ऐसे बहुत questions बनेंगे इसमें एक topic और निकालेंगे इसमें spillway इस पिलवे जितने भी आप यूज करते हैं रोड क्रिस्टिट वाला वियर जो यूज करते हैं उनकी discharge की questions आपको पता होनी चाहिए ठीक है फिर हम बात करते हैं इन्वार्मेंटल इंजींग के बारे में इन्वार्मेंटल इंजींग इन्वार्मेंटल इंजीनियरिंग यदि आप इन्वार्मेंटल इंजींग की बात करेंगे तो दो पार्ट में बटा हुआ है एक तो हम बोलेंगे कि आग वाटर वाला वाला वेस्ट वाला और उसके वाद बचता है आपका solid waste management management और pollution परी में तो इसका सबसे ज्यादा आया है उसके आप काम करना पड़ेगा आपको different type के solid waste management के type पता होने चाहिए कि किसमें क्या करते हैं कैसे करते हैं ठीक है यह पता होना चाहिए water के दिया बात करेंगे तो सबसे पहले कि कुशन आशकता है कि क्वालिटी पैरामेटर से कुशन आसकता है है ठीक है और rapid send filter the low send filter को इनसे कुशन आसकता है अब है कि क्वालिट्री निगालने को आसकता है कि और different type के जो formula है कि कौन सा कहां पर use करते हैं कैसे use करते हैं इस अब आपको पता होना चाहिए waste water में serious treatment से question आएगा serious treatment और दूसरा दूसरा होता है sewer design sewer design यहां से आपके exam में question बनता है इसमें हम साथ में भी calculate करेंगे BOD की value TOD की value, THOD की value यह सारी values आपको calculate करनी आती हो solid waste management में आपको types पता हूँ कौन-कौन से types होते हैं कौन सा कहां पर use करते हैं वो सब आपको पता होना चाहिए pollutions में air pollution आपके ज्यादा important है इसमें हम different type की values calculate करते हैं कि environmental lapse rate ज़्यादी आपका हम बोल देते हैं admin lapse rate से ज़्यादा है तो क्या होगा plume का behavior कैसा है क्लूम का behavior कैसा है इन सब पर काम करते हैं और आपके आईयस कोड के recommendations के कहां कहां पर noise pollution में कितनी कितनी value पर काम करते हैं वो सारे question आपके exam में इस topic से बन सकते हैं ठीक है भाईयो चलिए बात करते हैं आपका soil का वेटिस कमता लेकिन मेंस में बढ़ सकता है सबसे ज़्यादा जो questions बनते हैं वह आपके shallow foundation से बनेंगे फाउंडेशन से नमबर टू अर्थ-प्रेशर थियोरी करते है करते है करते है आपके लिए काफी इंप्रेंट रहेंगे स्वैल में वैस्ति को सब कुछ पढ़ रखा करें लेकिन इन वाले टॉपिक्स पर ज्यादा फोकस करिए लास्ट मुमेंट पर इनका थियोरी वाला पार्ट इनके नुमेरिकल्स वाले पार्ट इनकी इन सब पर काम कर सकते हैं यदि मैं आर सीथी की बात करूं तो आइस 456 आपको अच्छे से आता हूं ठीक है उसके सारे रिकमेंडेशन्स आपको पता हूं चाहे आपके इस लाप के हो कोलम के हो उस सब के हूं ठीक है अब जैसे जब से आपका वर्ट्वल कैलकुलेटर आया स्टेट्मेंट वाला कोश्यंस ज्यादा बनेगा ठीक है यह वात आपको ध्यान अखना है कि आपको बीम डिजाइन अच्छे से पड़के जाना है उसके कोडल रिकमेंडेशन्स आपको अच्छे से आते हूं कौन सा कहां पर यूज करते हैं तो आर से में आप यह अच्छे अब बात करते हैं BMC विल्डिंग में बात करते हैं तो बील्डिंग में वैसे तो सब कुछ इंपोटेंट है लेकिन जो दो चीज़ें वह काफी इंपोटेंट है दूसरा पहला है कॉन्क्री टेक्नोलोजी वाला पार्ट बहुत अच्छे से आता हूं आपको दूसरा करिए और पढ़िए कि क्या क्या सकता है इसमें कैसे कैसे आ सकता है कौन से कहां पर यूज करते हैं इसमें अग्रीगेट का बहुत बड़ा रोल है इस पर आप धंग से काम करेंगे तो चीज़ें आसान तरीके से हो जाएं ठीक है यह थे आपके में टॉपिक्स जिन पर मैं सुम है स्टील है श्टैल सक्तिर वाला पार्ट है मैं तो बोलता हूं कि यह आपको लास में लगता हैं कि आपको इन में कॉन्फिदेंस नहीं आ रहा है तो आपको एट-स सारे फॉर्मलर होने चाहिए सारे concept पता होने चाहिए concept पता होने चाहिए इस पर आप काम करिए तो चीज़ आपको आसान तरीके से रहेंगे आपको confidence भी आएगा ठीक है अब बाद आती है सर क्या करें इस last में देख चीज मैं आपको दा रहा हूं कि जो बच्चे हम से पढ़ रहे हैं उनके पतारों में प काम करिए दूसरा आपके पास या तो short notes हो या फिर आपके पास या फिर आपके पास कोई booklet हो formula revision की बुक हो formula formula revision का बुक हो उसमें आप साथ में add करिए अपने टेस्ट स्रीज को और बार बार आपको यही रिवाइस करना है यू हाब टु रिवाइस ओल अप दीस तिंग्स अगें अन अगें कुछ नया ट्राइब करने से अच्छा है कि आप इसी को बार बार रिवाइस करें classroom PDF अगें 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 इसी बार बाग काम करेंगे तो इसके नबर का पता नहीं कैसा सकता है तो इसलिए उसके पीछे मत लगो कुछ बच्चे बहुत अच्छे नमबर रहे हैं टेस्टी में 285 290 उनसे परेशान बहुत अच्छे नमबर लेके आ अपने टेकनिकल में तो वह अच्छे नमबर है बहुत ही अच्छे नमबर है ठीक है इससे ज़्यादा की तो आप उम्मीद ही मत करें कि आप अच्छे नमबर आएंगे जहां बहुत ज्यादा रहते हैं तो हम करेंगे काम और मैं आपको लास में बस इतना ही कह सकता हूं कि जितने टेस्ट आपके हुए हैं उनका सॉलूशन मैं कराने कोसिस करूंगा आपके यूट्यूब चैनल पर और धन्यवाद आप समने हमारा साथ दिया और अच्छे से आपका में इसका इसका कंप्लेट कराया वस आपका अब यही रहेगा धन्यवाद धन्यवाद कि अच्छे से आप नंबर लेके आओ अपनी सकरो बहुत अच्छे से नंगेर अगर यह सकते हैं इसको पर चल्दी आपके आपके बाते ठीक है मिलेंगे शाम को आठ टेलेग्राम चैनल पर थोड़ा सा बात करेंगे तो कि लास्ट में भाई तो चाहिए होता है कि हम डी मोटिवेट रहेंगे रहेंगे लगेगा कि आपको सब कुछ याद है बट कुछ सब कुछ भूल रहे हैं नंबर नियारे टेस्ट में दोस्के अच्छे आ रहे हैं सब कुछ आपके पास हर चीकर टैलिमा आपको जहिलना पड़ेगा लास्ट में लेकिन वन इस डैट कि अपने उपर विस्वास रखें बहुत बड़ी ची ठीक है आप अवनीश शर्मा तो से जुड़े हुए हैं आप एक्जाम से जुड़े हुए हैं यहां के वाच्छे फोड़ के आते हैं पेपर यह बैच भी फोड़ के आना चाहिए पर बस इतना ध्यान रखना बाबाए कि अलो